हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Lord Buddha study centre Dharha के यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज मैं सुरेंद्र कुमार आपके लिए सामान्य ज्ञान दर्पण अक्टूबर मंथ 2020 को नए अपडेट के साथ आ गया हूं। और एक चीज़ बता दोस्तों, इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे सारभूत तत्व कोश से सत्तर प्रश्न को, और जो प्रश्न आपका बच गया उन सभी को नेक्स्ट वीडियो में आपको अपडेट मैं दे दूंगा। और एक क्लास का मैं अपडेट दे चुका हूं, यदि नहीं देखे देख लीजिएगा, उसका भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जो कुछ भी अपडेट बच गया उन सभी को मैं धीरे धीरे सभी वीडियो अपलोड कर दूंगा। चलिए पहले प्रश्न करते हैं, फिर वीडियो के अंत में चर्चा करेंगे। तो एक नंबर देखिए प्रश्न, प्रश्न है ऐतरेय ब्राह्मण में वर्णित शासन प्रणाली में पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण एवं मध्य देश के राजाओं को कहा गया था। तो क्या कहा गया था? तो देखिए, पूर्व में जो राजा रहता था उसको कहा जाता था सम्राट, और पश्चिम वाले को सौराट, उत्तर वाले को विराट और दक्षिण वाले को भोज कहा जाता था। और याद रखिएगा, जो मध्य देश के राजा थे उनको खास करके राजा ही कहा जाता था। दो नंबर प्रश्न देखिए, किस हड़प्पाई स्थल से तीन युगल समाधियों के साक्ष्य मिले हैं? जवाब है लोथल। क्या जवाब है दोस्तों? लोथल। तीन नंबर प्रश्न देखिए, प्रश्न है कैथा और एरन की बस्तियां किस ऐतिहासिक युग का प्रतिनिधित्व करती है? तो जवाब क्या हो जाएगा? जवाब हो जाएगा ताम्र पाषाणिक युग, ताम्र पाषाणिक युग। अब चार नंबर प्रश्न देखिए, चार नंबर आपका प्रश्न कहता है अर्थशास्त्र में कितने अभिकरण एवं प्रकरण है? तो पंद्रह अभिकरण और एक सौ अस्सी प्रकरण है। पांच नंबर प्रश्न देखिए, किस सॉरी दोस्तों कहता है अशोक के किस अभिलेख में समाज उत्सव एवं पशु बलि का निषेध किया गया है? तो देखिए जवाब क्या है? प्रथम शिलालेख, अशोक के प्रथम शिलालेख में इस चीज का उसमें वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न देखिए सिक्स नंबर, संगमकालीन रचना शिल्पाधिकारम के लेखक हैं। तो देखिए इसका जवाब क्या है? तो जवाब है इलिंगो आदिगल, इलिंगो आदिगल। सेवन नंबर प्रश्न देखिए, गुप्तकालीन दशा अवतार मंदिर अवस्थित है। तो इसका जवाब देखिए हो जाएगा देवगढ़ के झांसी में, देवगढ़ के झांसी में। अगला प्रश्न देखिए आठ नंबर, आठ नंबर प्रश्न आपका कहता है किस गुर्जर प्रतिहार शासक की राज्यसभा में प्रसिद्ध विद्वान राजशेखर निवास करते थे? तो जवाब क्या हो जाएगा? जवाब है आपका महेंद्रपाल प्रथम, और ये रहे थे आठ सौ पचासी से नौ सौ दस ईस्वी तक। नौ नंबर प्रश्न देखिए, अकबर के इबादत खाने में आमंत्रित प्रसिद्ध जैन आचार्य थे।
अब दोस्तों इसका जवाब जानेंगे। विजय सेन सूरी, जीन चंद्र सूरी, विजय सेन सूरी तथा शांति चंद्र इत्यादि। दोस्तों देखिए ये नाम दो बार रिपीट हो गया है, तो हो सकता है मिसप्रिंट। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। दस नंबर, दस नंबर आपका प्रश्न कहता है, अकबर ने किस वर्ष दह साला प्रणाली शुरू की थी? तो देखिए जवाब हो जाएगा पंद्रह सौ बेरासी, पंद्रह सौ बेरासी ईस्वी में। आगे का जो प्रश्न आपका क्षेत्र है राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन से। ग्यारह नंबर प्रश्न देखिए, ग्यारह नंबर प्रश्न कहता है उन्नीस सौ नौ के भारत शासन अधिनियम मिंटो मार्ले सुधार के बारे में यह कथन। दोस्तों कथन देखिए क्या है, हम नाग के दांत वो रहे हैं और इसका फल भीषण होगा। तो ये कथन किनका था? तो चलिए अब जानते हैं दोस्तों, कहने का अर्थ ये कथन किसके बारे में था? तो इसका जवाब क्या हो जाएगा? लॉर्ड मिंटो का, लॉर्ड मिंटो का कथन था। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है अल्लूरी, अल्लूरी सीताराम राजू थे, क्या थे? देखिए 1922 से 1924 में आंध्र प्रदेश में हुए रंपा विद्रोह, रंपा जो विद्रोह हुआ था इनका नेता थे। तेरह नंबर प्रश्न देखिए, समाचार पत्र संबंधित कानूनों की समीक्षा के उद्देश्य से 1921 में गठित प्रेस कमेटी के अध्यक्ष थे। तो चलिए अब जवाब जानते हैं, इसके अध्यक्ष कौन थे? जवाब हो जाएगा सर तेज बहादुर सप्रू, सर तेज बहादुर सप्रू। अगला प्रश्न देखिए, नेशनल हेराल्ड नामक समाचार पत्र के संस्थापक, संस्थापक संपादक थे। जवाब क्या हो जाएगा? पंडित जवाहरलाल नेहरू। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या पंद्रह, अखिल भारतीय अस्पृश्यता निवारण संघ की स्थापना की थी जिसे 1933 में हरिजन सेवक संघ नाम कर दिया गया था। जवाब क्या है? महात्मा गांधी। महात्मा गांधी जी के द्वारा इसको 1933 में हरिजन सेवक संघ नाम दे दिया गया था। अगला प्रश्न देखिए, केरल में मंदिर प्रवेश के लिए 1924 में चलाए गए वाइकॉम सत्याग्रह के प्रमुख नेता थे। चलिए आप जवाब जानते हैं, ध्यान से सुनिएगा। जवाब क्या है? Narayan Guru, N Kumaran, T K Madhavan, P K sorry दोस्तों के पी मेनन, के पी मेनन, ये सब थे। अगला प्रश्न देखिए सत्रह नंबर। चलिए सत्रह नंबर प्रश्न है, ढाका के नवाब सलीमुल्लाह के नेतृत्व में 30 दिसंबर 1906 को ढाका में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। इसके प्रथम अध्यक्ष थे? इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? चलिए जवाब जानते हैं। जवाब क्या है? वकार उल मुल्क मुश्ताक हुसैन। वकार उल मुल्क मुश्ताक हुसैन, याद रखिएगा। अठारह नंबर प्रश्न देखिए, बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा हुई थी तो कब हुई थी? तो जवाब है 20 जुलाई 1905 को। 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा हुई थी। बीस नंबर सॉरी उन्नीस नंबर प्रश्न है। प्रश्न है आपका, बंगाल विभाजन की घोषणा प्रभावी हुई थी तो 16 अगस्त 1905 को। अगला प्रश्न देखिए, सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में गठित साइमन आयोग में सदस्यों की संख्या थी, तो जवाब क्या है? सात। जवाब क्या है दोस्तों? सात, याद रखिएगा। चलिए अगला जो आपका प्रश्न है भारतीय राज व्यवस्था एवं संविधान से, इक्कीस नंबर प्रश्न देखिए। प्रश्न है, संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था, यह कथन था। यह कथन किनका था? जवाब है ऑस्टिन का। बाईस नंबर प्रश्न देखिए, संविधान निर्माण की प्रक्रिया में प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष थे, यानी प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। तेईस नंबर प्रश्न देखिए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में पंचायतों के गठन का प्रावधान है? यानी पंचायतों के गठन का प्रावधान अनुच्छेद किसमें है? तो 243 के ख में, अनुच्छेद 243 के ख में। चौबीस नंबर प्रश्न देखिए, संसद की, संसद के सदस्यता के लिए अर्हता, अर्हता का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो एक सौ का फर्स्ट, एक सौ का पहला में। अगला प्रश्न देखिए पच्चीस नंबर प्रश्न है, भारतीय संविधान की चौथी सूची विवेचित करती है, तो किसको विवेचित करती है? जवाब है राज्यसभा के स्थानों को आवंटन, राज्यसभा के स्थानों का आवंटन करता है। छब्बीस नंबर प्रश्न है, संसदीय स्वरूप के शासन का प्रमुख लाभ है, तो इसका लाभ क्या है? जवाब जानते हैं, कार्यपालिका का विधानमंडल के प्रति उत्तरदायित्व बना रहता है। अब देखिए सत्ताईस नंबर प्रश्न, प्रश्न है किसने कहा था कि भारत अर्धसंघात्मक राज्य है? तो जवाब क्या है? तो केसी हियर, केसी हियर ने कहा था। चलिए प्रश्न संख्या अट्ठाईस, अट्ठाईस में कहता है, संविधान के किस प्रावधान के अंतर्गत भारतीय संसद को नया राज्य बनाने का अधिकार है? तो कौन से अनुच्छेद में? तो अनुच्छेद तीन में। अगला प्रश्न देखिए, प्रत्यक्ष बंदीकरण अधिनियम के अंतर्गत एक व्यक्ति बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाया जा सकता है, तो कितने समय के लिए दोस्तों? दोस्तों जवाब है आपको तीन माह के लिए। अगला प्रश्न देखिए, बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम संसद ने पारित किया था, तो दोस्तों इसका जवाब क्या हो जाएगा? जवाब है 1946। बयालीसवां संविधान संशोधन आपका 1946 में हुआ था, तो इसी में उसको पारित किया गया था। अगला प्रश्न देखिए, अगला जो आपका प्रश्न है ये सेक्टर है पर्यावरण एवं जैव विविधता के सेक्टर से। चलिए इकतीस नंबर प्रश्न देखिए, प्रश्न है सतत विकास के लिए आवश्यक है। अब जवाब जानते हैं, जवाब क्या है? जैविक विविधता का संरक्षण, प्रदूषण का निरोध एवं नियंत्रण एवं निर्धनता को घटाना। बत्तीस नंबर प्रश्न देखिए, सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने की प्रगति की दिशा में विभिन्न देशों द्वारा किए गए प्रयासों की प्रगति जानने हेतु निर्माण किया गया है। तो चलिए अब इसका जवाब जानते हैं। जवाब क्या है? Sustainable development index. Sustainable development index इसका आंसर हो जाएगा। तैंतीस नंबर प्रश्न देखिए, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी की भारत सरकार द्वारा स्थापना की गई थी। एनजीटी की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? जवाब है 18 अक्टूबर, 18 अक्टूबर 2010 को। 18 अक्टूबर 2010 को एनजीटी की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न देखिए, अगला आपका प्रश्न है, इको मार्क उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है जो, तो देखिए दोस्तों उसकी क्या विशेषता है उस पर दिया जाता है। जवाब है पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण होना चाहिए, पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण होना चाहिए। अगला प्रश्न देखिए 25 नंबर, राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 भारतीय संविधान के जिस प्रावधान के अनुरूप अधि-, अधिनियमित हुआ था। चलिए अब जवाब, जवाब जानते हैं। जवाब है स्वस्थ पर्यावरण के अधिकार के अनुरूप जो अनुच्छेद 21 के अंतर्गत जीवन के अधिकार का अंग माना जाता है। अब देखिए अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या 36 को। प्रश्न कहता है विकास की वह अवधारणा जिसके तहत वर्तमान की आवश्यकताओं के साथ साथ भविष्य की आवश्यकताओं को भी ध्यान में रखा जाता है। जवाब क्या है? जवाब है धारणीय विकास। जवाब क्या है दोस्तों? सस्टेनेबल डेवलपमेंट। सस्टेनेबल डेवलपमेंट आपका जवाब हो जाएगा। अगला देखिए सैंतीस नंबर प्रश्न है आपका, पर्यावरण अपकर्ष से अभिप्राय है? जवाब है पर्यावरणीय गुणों का पूर्ण रूप से निम्नीकरण, मानवीय क्रियाकलापों से विपरीत परिवर्तन लाना और पारिस्थितिकीय विभिन्नता के परिणाम स्वरूप पारिस्थितिकीय असंतुलन। अब देखिए अड़तीस नंबर प्रश्न, अड़तीस नंबर प्रश्न है पलाची माडा। पलाची माडा जो पर्यावरण की अपार क्षति के कारण चर्चा में था अवस्थित है, यानी पलाची माडा कहाँ स्थित है? तो दोस्तों इसको याद कर लीजिएगा, जवाब है केरल। अब देखिए उनचालीस नंबर प्रश्न, पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम ईपीए को अन्य किस नाम से, तो दोस्तों किस नाम से जाना जाता है? तो जवाब है छाता विधान। अगला देखिए चालीस नंबर प्रश्न, पर्यावरण संरक्षण के लिए ग्रीन आर्मी का प्रारंभ किया, जवाब क्या है? ऑस्ट्रेलिया ने। जवाब क्या है? ऑस्ट्रेलिया ने। आगे का जो आपका प्रश्न है भारत एवं विश्व भूगोल से, तो देखिए प्रश्न जानते हैं इकतालीस नंबर प्रश्न है कापिली नदी किस, दोस्तों यहाँ किस होगा तब देखिए भाषा आपका बहुत अच्छा से बैठ जाएगा। तो देखिए इसमें क्या कहता है, कापिली सॉरी दोस्तों कपिली नदी किस नदी की सहायक नदी है? जवाब क्या लगाएंगे? तो ब्रह्मपुत्रा। बयालीस नंबर प्रश्न, जिस नदी के तट पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है वो नदी कौन सा है? अलकनंदा। तैतालीस नंबर, चांगला, रोहतांग, बोमडीला एवं सेला दर्रे अवस्थित है। तो चांगला दर्रा आपका है जम्मू कश्मीर, रोहतांग हिमाचल प्रदेश, बोमडीला अरुणाचल प्रदेश और सेला दर्रा आपको अरुणाचल प्रदेश में ही है। अब देखिए चौवालीस नंबर प्रश्न, प्रश्न है भारत के उपबंध पराचुंबकीय परिणामों से संकेत मिलते हैं कि भूतकाल में भारतीय स्थलपिंड संख्या है। तो इसका जवाब कौन सा क्या होगा? जवाब है उत्तर की। क्या होगा? उत्तर की। अगला प्रश्न, भारत और चीन की उत्तर पूर्वी सीमा का सीमांकन करती है, तो जवाब क्या हो जाए? मैकमोहन रेखा। मैकमोहन रेखा जो है भारत चीन की सीमा रेखा को निर्धारित करती है। अगला प्रश्न, कौन से भारतीय राज्य की अधिकतम सीमा म्यांमार से स्पर्श करती है? तो इसका जवाब जानते हैं, जवाब है अरुणाचल प्रदेश की सीमा किससे सर्वाधिक स्पर्श करती है? तो आपको म्यांमार से। अगला प्रश्न, अड़तीसवीं समांतर रेखा जिन दो देशों के को विभाजित करती है वो है। अड़तीसवीं समांतर रेखा विभाजित करती है दो देश, उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया। उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया आपका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न, जिस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है वह है, इसका जवाब क्या हो जाएगा? स्ट्राम्बोली। स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है। किसको कहा जाता है? स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी का। अगला प्रश्न देखिए उनचास नंबर प्रश्न है, पृथ्वी की आयु निर्धारित करने के लिए जिस विधि का प्रयोग करते हैं वो है यूरेनियम डेटिंग विधि का प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न, पृथ्वी की भूमध्य रेखा की कुल लंबाई है लगभग, जवाब क्या हो जाएगा? चालीस जीरो चार पाँच किलोमीटर और मील में कितना है? चौबीस नौ जीरो एक मील। आगे का प्रश्न देखिए, आगे का प्रश्न इसी सेक्टर से है। देखिए आपका प्रश्न कहता है, तो दोस्तों अब देखिए इसमें लगता है प्रश्न एक दो कट गया, तो चलिए तो इसको आपको मैं अगले वीडियो में करवा दूंगा। चलिए तो अब देखिए आपका प्रश्न आगे का करवाते हैं। तो सेवा क्षेत्र जो है अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र में शामिल किया जाता है? तो सेवा क्षेत्र आपको पड़ जाता है तृतीय क्षेत्र में। अगला प्रश्न, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना का कार्य करता है तो कौन करता है? तो जवाब इसका देखिए हो जाएगा केंद्रीय सांख्यिकी संगठन यानी सीएसओ। अगला प्रश्न, भारत में राष्ट्रीय आय की वैज्ञानिक गणना का श्रेय दिया जाता है तो किसको दिया जाता है? चलिए जवाब जानेंगे, professor B K R B Rao, B K R B Rao. अगला प्रश्न देखिए, ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी के आकलन हेतु किस सूचकांक को आधार माना गया है? तो जवाब देखिए हो जाएगा, इसको याद कर लीजिएगा, कृषि श्रमिक के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, कृषि श्रमिकों को के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक को। आप देखिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका कहता है शहरी क्षेत्रों में गरीबी के आकलन हेतु किस सूचकांक का आधार माना जाता है? तो अब इसका जवाब जानते हैं, जवाब है औद्योगिक श्रमिकों के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय बागवानी मिशन शुरू किया गया था तो 2005 और 6 में राष्ट्रीय बागवानी मिशन जो शुरू किया गया, याद रखिएगा 2005 और 6 में। अगला प्रश्न, किस पंचवर्षीय योजना में रोलिंग प्लान यानी चक्रीय योजना की अवधारणा को अपनाया गया? जवाब है छठी। अगला प्रश्न देखिए 60 नंबर प्रश्न कहता है, केंद्र सरकार द्वारा गिव इट अप अभियान किसके प्रयोजनार्थ शुरू किया गया था? जवाब है एलपीजी सब्सिडी के परित्याग हेतु, एलपीजी सब्सिडी के परित्याग हेतु। चलिए अब अगला प्रश्न को करते हैं।
तो दोस्तों अगला जो आपका प्रश्न है सामान्य विज्ञान एवं तकनीकी से, अब चलिए इसको करते हैं। इकसठ नंबर प्रश्न है आपका, दूध में प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट के अतिरिक्त पोषणदायक अन्य तत्वों में शामिल है। तो अब इसका जवाब क्या है? जवाब है आपका कैल्शियम और पोटेशियम, कैल्शियम और पोटेशियम। अगला प्रश्न, रक्त ग्लूकोज स्तर सामान्य व्यक्त किया जाता है। जवाब क्या है? मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर, मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर आपका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, इंसुलिन है। इंसुलिन क्या है? ये एक प्रकार का आपको प्रोटीन है। अगला प्रश्न देखिए, माँ और शिशु के बीच गले लगाना या क्या है दोस्तों? चूमना। क्या है? चूमना जिस हार्मोन के मोचन को प्रेरित करता है वह कौन सा हार्मोन है? अब इसका जवाब जानते हैं, ऑक्सीटॉक्सिन। ऑक्सीटॉक्सिन आपका टॉक्सिन आपका जवाब है। अगला प्रश्न है, मानव शरीर के जिस भाग में शुक्राणु डिंब को निषेचित करता है वह भाग है। जवाब क्या है? डिंब वाहिनी नली। जवाब क्या है दोस्तों? डिंब वाहिनी नली इसका जवाब हो जाएगा। अब चलिए अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न है, मादा जनन पक्ष में पहुंचने मानव शुक्राणु अपनी निषेचन क्षमता सुरक्षित रखते हैं। तो इसका जवाब क्या होगा? देखिए इसका जवाब हो जाएगा, इसको नोट कर लीजिएगा, 48 से बहत्तर घंटे तक, 48 से बहत्तर घंटे तक उसको सुरक्षित रख, रखने की क्षमता रहता है। अगला प्रश्न देखिए, परमाणु में कक्षों को भरने का क्रम नियंत्रित होता है, तो किसके सिद्धांत के द्वारा? तो अफवाह सिद्धांत के द्वारा। इसको याद रखिएगा, अफवाह सिद्धांत। अगला प्रश्न देखिए, वह वैज्ञानिक जो अपने बेटे के साथ भौतिक के नोबेल पुरस्कार का सह विजेता है। तो अब चलिए जवाब जानते हैं। देखिए, विलियम हेनरी ब्रैग ने 1915 में, सॉरी 15 का भौतिक का नोबेल पुरस्कार अपने पुत्र विलियम लॉरेंस ब्रैग के साथ संयुक्त रूप से प्राप्त किया। तो जवाब क्या हो गया? विलियम हेनरी ब्रैग ने 1915 में भौतिक का नोबेल पुरस्कार अपने पुत्र, उनका पुत्र का नाम क्या था? तो William Lawrence Bragg, William Lawrence Bragg उनका बेटे का नाम था। इन दोनों को संयुक्त रूप से क्या प्राप्त हुआ? भौतिक का नोबेल पुरस्कार। अगला प्रश्न देखिए, जेट इंजन कार्य करता है, जवाब क्या है? रेखीय संवेग संरक्षण सिद्धांत पे, रेखीय संवेग संरक्षण सिद्धांत पे। अगला देखिए, अगला प्रश्न है, मानव शरीर का तापमान, सॉरी समान तापमान 98.4 फ़ारेनहाइट बराबर 0 डिग्री सी में तापक्रम है। तो चलिए अब जवाब जानते हैं। जवाब क्या हो जाएगा?
तो जवाब है छत्तीस दशमलव आठ नौ डिग्री सी, छत्तीस दशमलव आठ नौ डिग्री सी। तो दोस्तों एक चीज़ मैं बता दूं, यदि मेरे चैनल पर नए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर कर कीजिएगा और कमेंट के साथ साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं जो कुछ भी अपडेट दूं सबसे पहले आप तक पहुंचे। और दोस्तों मैं अपने चैनल के द्वारा आपको एसपीडी मंथली वाइज सभी मंथ का धीरे धीरे अपडेट उसका भी मैं चल रहा है, वो भी ऑनलाइन क्वेश्चन देख सकते हैं और उसका पीडीएफ भी कैसे प्राप्त करेंगे वो चीज़ मैं बता दिया हूँ। तो दोस्तों आज का इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।